नमस्ते, मेरा नाम साधिया है और आज हम साथ में एक छोटी सी ओपन अवेर्नेस मेडिटेशन प्रैक्टिस करेंगे ओपन अवेर्नेस यानि हम अपने वातावरण में जो भी इस वक्त हो रहा है उस पे ध्यान लगा सकते हैं जैसे कि हम आवाजों पे ध्यान लगा सकते हैं या हमारे पैर जमीन को छू रहे हैं उस पर्ष पे ध्यान लगा सकते हैं या हमारे बदन पे कहीं गर्मी का एसास हो रहा है उस पे ध्यान लगा सकते हैं तो चलिए ये प्राक्टिस में गाइड करूँगी इसको शुरू करने के लिए एक आराम सी जगा पर बैठ जाएए आपकी पीठ सीधी होनी चाहिए आप कुर्सी पर बैठ सकते हैं या जमीन पर अगर कुर्सी पर बैठे हैं तो आपके पैर जमीन पर अराम से ठिके होने चाहिए और जमीन पर बैठे हैं तो सुख से पलाटी लगा के बैठ जाए अब आपको एक मेडिटेशन बेल सुनाई पड़ेगी उसकी आवास पे धीरे से अपनी आँखें बंद कर ले सारा ध्यान अपने शरीर पर आपका चेहरा एकदम रिलाक्स्ट है कहीं भी कोई टेंशन नहीं है आखों में या माथे पर दात भी बिलकुल एक दूसरों से जुड़े हुए नहीं है धीले हैं आपके कंधे रिलाक्स्ट हैं आपका पेट रिलाक्स्ट है और आपके हाथ और पेर एकदम रिलाक्स्ट हैं और इस रिलाक्स्ट शरीर में आपकी पीट बिलकुल सीधी है अक्डी हुई और टाइट नहीं है धीली है पर सीधी है अब सारा ध्यान प्रेजन्ट में ले आए और जो भी आवाज आपके कानों में आ रही है उस पे ध्यान दें चाहे वो पंखे की आवाज हो या चरिया की आवाज हो या ट्राफिक की आवाज हो जो भी आवाज हो उस आवाज को पहचानने की कोशिश नहीं करने है समझने की कोशिश नहीं करने है सिर्फ सुनना है आराम से उस पे ध्यान लगाना है और उसे सुनना है झाल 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 चाहे मन कितनी भी भार भटब चाहे उसे वापस आवाजों पर ले आना है सारी आवाजें वर्तमान में हैं और इन पर ध्यान लगाने से हमारा मन भी प्रेजन्ट में रहता है झाल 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 अब अपना ध्यान ले जाए पर शरीर पर जमीन का सपर्श अगर आप कुर्सी पर बैठे हैं तो कुर्सी का सपर्श पैरों पर जमीन का सपर्श आपके हाथ आपकी गोद में हैं या आपके पैरों पर हैं उसका सपर्श सारा ध्यान सपर्श पर क्या छू रहा है और कहां छू रहा है सिर्फ जानना है द्रश्टा भाव से जानना है यह नहीं कि हम उसके बारे में सोचने लगें कि वो अच्छा सपर्श है या नहीं है वो कैसा सपर्श है यह हमारी कोशिश नहीं है सिर्फ जानने की कोशिश कि सपर्श है और इस तरह महसूस हो रहा है इस वक्त शरीर पर कपड़े का सपर्श हमने जो कपड़े पहने हैं वो कहां कहां शरीर को छू रहे है कहां कहां वो सपर्श महसूस हो रहा है वो जानने की कोशिश देखने की कोशिश लेकिन सपर्श को ढूंडना नहीं है बस जानना है आराम से प्यार से सिर्फ देखना है और इसे देखते देखते मन को बरतमान में रखना है शांत रखना है और चाहे जितनी बार मन भटक जाए यह जानना है कि भटक ना तो मन की आदत है और इसी के साथ तो हम काम कर रहे हैं मन को वापस लाने का काम उसे एक जगा तिकाने का काम उसे एक आगर करने का काम तो यह जानते हुए चाहे जितनी बार भटक जाए बस मन को वापस ले आना है बार बार अपने मन के प्रती कोई भी नेगेटिव फीलिंग पैदा नहीं करना है फ्रस्ट्रेट नहीं होना है कि क्यों यह इतना भटक रहा है सिर्फ उसे वापस ले आना है और अब आखरी कुछ मिंट मन को अपनी सांस पर ले आएंगे और बस जानेंगे किस तरह सांस अंदर आती है और बाहर जाती है सिर्फ जानना है सांस अंदर आई तो जान लिया के सांस अंदर आई सांस बाहर गई तो जान लिया के बाहर गई बस इस तरह मन को सांस के आने जाने पर टिकाय रखना है अब कुछ गहरी सांसे लेते हुए हम अपनी प्रैक्टिस को एंट करेंगे और जब आपको मेडिटेशन बेल सुनाई दे आप अपनी आखें खोल सकते हमें झाने आपूल सकते उन याप्यों हमें नभ एंट service बहूल कि यह प्रैक्टिस जरूर दोहरा है जब भी आपको मौका मिले आपका दिन शुभू